Hello friends, आज के इस वीडियो में हम Rise of Empires Ottoman के सीजन 1 के एपिसोड 1 का एक्सप्लेनेशन देखने वाले हैं। वर्ल्ड हिस्ट्री में ottoman empire का नाम दुनिया के सबसे शक्तिशाली साम्राज्यों में शुमार होता है। इसने मिडिल ईस्ट, ईस्टर्न यूरोप और नॉर्थ अफ्रीका के बड़े एरिया पर 600 साल से भी ज़्यादा समय तक राज किया था। एपिसोड की शुरुआत में उस्मान गाजी के सपने का एक्सर्प्ट दिखाया जाता है। बट वेट अ मिनट, ये उस्मान गाजी थे कौन? 1300 AD के अराउंड एनाटोलिया या एशिया माइनर का रीजन, जिसे आज हम टर्की के नाम से जानते हैं, छोटी छोटी टर्किश ट्राइबल रियासतों में बटा हुआ था और इन्हीं छोटी छोटी ट्राइब्स को एक कर देते हैं एक ऐसे ही काई ट्राइब के लीडर उस्मान गाजी। अपनी सक्सेस के दम पर 1300 से 1326 के बीच उस्मान गाजी एनाटोलिया में एक छोटा सा मुस्लिम स्टेट स्टैब्लिश कर देते हैं, जो आगे चलकर माइटी ottoman empire बनता है। और इन्हीं के एक वंशज होते हैं मेहमद the second, जिनकी स्टोरी आज हम इस वेब सीरीज में देखने वाले हैं। तो हम बात कर रहे थे उस्मान गाजी के सपने की, ऐसा सपना जो उन्होंने 1280 में कॉन्स्टेंटिनोपल शहर को लेकर देखा होता है। असल में उस्मान गाजी अपने समय के मशहूर फलसफी या टीचर शेख अदाबली के यहाँ गए होते हैं। रात में उन्हें एक स्वप्न आता है, तो उन्होंने सपने में देखा कि एक चांद का टुकड़ा शेख अदाबली के सीने से निकलकर उस्मान के सीने में चला गया और एक पेड़ उनके सीने से निकला और बढ़ता ही चला गया और उस पेड़ ने सारे संसार को अपने अंदर ढक लिया था और चार बड़े बड़े पहाड़ों ने उस पेड़ की डालियों को संभाला हुआ था। उस पेड़ की जड़ों से चार नदियां भी बह रही थी। इसके बाद बहुत तेज हवा चली और पेड़ की पत्तियां एक शहर की ओर उड़ गईं। यह शहर ऐसी जगह था जहां दो समुद्र और दो कॉन्टिनेंट्स आपस में मिलते थे। यह शहर एक डायमंड की तरह प्रतीक हो रहा था, जो दो सफायर रूपी समुद्र और दो एमराल्ड रूपी कॉन्टिनेंट के बीच जड़ा हुआ था और यह भौगोलिक संरचना एक अंगूठी की तरह दिख रही थी। उस्मान गाजी इस अंगूठी को पहनना ही चाह रहे थे, तभी उनकी आंख खुल गई। जब उस्मान गाजी ने अपना यह सपना शेख अदाबली को बताया तो शेख अदाबली ने उस्मान को मुबारकबाद दी और कहा कि अल्लाह ने तुम्हें और तुम्हारी औलाद को इस्लाम की खिदमत के लिए चुन लिया है। और फिर शेख अदाबली ने अपनी बेटी का निकाह उस्मान के साथ कर दिया। सन 1453 में हुए रोमन एम्पेरर कॉन्स्टेंटिन 11 और मेहमद सेकंड के बीच कॉन्स्टेंटिनोपल शहर को लेकर जंग चल रही है। कॉन्स्टेंटिनोपल अभी बाइजेंटाइन एम्पायर की राजधानी है। कॉन्स्टेंटिनोपल के किले के ऊपर मेहमद कॉन्स्टेंटिन 11 को देखता है। जंग के मैदान में मेहमद के दिमाग में एक ही चीज घूम रही है या तो कॉन्स्टेंटिनोपल उसे हराएगा या तो वो उस पर जीत हासिल करेगा। उससे अपने पूर्वजों की आवाज़ सुनाई दे रही है। तभी एक सैनिक उस पर तलवार से प्रहार करने ही वाला होता है कि उसकी नींद खुल जाती है। मेहमद अपने तंबू से बाहर निकलता है और कॉन्स्टेंटिनोपल के किले की विशाल दीवारों को देखता है। मेहमद से पहले 23 बार कॉन्स्टेंटिनोपल शहर को गिराने की कोशिश की गई, लेकिन कामयाबी किसी को नहीं मिली। मेडिटरेनियन सी में सबसे बड़ा शहर था कॉन्स्टेंटिनोपल और ऐसा माना जाता था कि जिस किसी का भी कॉन्स्टेंटिनोपल पर राज होता वो दुनिया पर हुकूमत करता। 1451 इस शहर पर अभी रोमन एम्पायर का राज है और इसके रूलर थे कॉन्स्टेंटिन 11। एनाटोलिया के छोटे से रीजन से फैलते फैलते ottoman empire की टेरिटरी ईस्टर्न यूरोप तक फैल गई थी, पर कॉन्स्टेंटिनोपल का शहर अभी भी रोमन्स के पास था, इसलिए रोमन्स को सबसे ज्यादा खतरा ऑटोमन से ही था। सन 1451 में ऑटोमन सुल्तान मुराद सेकंड की मौत हो जाती है। ऑटोमन्स में ऐसा नहीं होता था कि राजा का बेटा ही उसके जाने के बाद राजगद्दी में बैठेगा, बल्कि शाही खानदान के सारे मेंबर्स राजगद्दी के बराबर की हकदार होते थे। अपने पिता के साथ हुई अनबन की वजह से सुल्तान मुराद सेकंड का बेटा मेहमद सेकंड एगन प्रोविंस के मनीषा शहर में देश निकाला झेल रहा था। जानौश पाशा मेहमद को बताता है कि उसके पिता की मृत्यु के बाद राज दरबार में वजीर और दरबारी कॉन्स्पिरेसी और कानाफूसी कर रहे हैं कि राजगद्दी में अब कौन बैठेगा। राजगद्दी में दावेदारी ठोकने के लिए मेहमद तुरंत ऑटोमन के कैपिटल एड्रियानोपल की ओर रवाना हो जाता है। एड्रियानोपल पहुंचकर मेहमद उसके पिता के वजीर चंदारली हलील पाशा से मिलता है। मेहमद अभी महज 19 साल का है और पहले भी वो कई नादानी कर चुका था, जिसके लिए उसे उसके पिता के द्वारा देश निकाला तक कर दिया गया था। इसलिए चंदारली हलील पाशा को उसकी काबिलियत पर शक है। राजदरबार में वो अपनी सौतेली माँ मारा ब्रांकोविच से मिलता है। इस राजदरबार में जागनौस पाशा के अलावा उसकी माँ उसकी सबसे भरोसेमंद साथी थी। वो मेहमद को बेसब्री से राजगद्दी में बैठा हुआ देखना चाहती है। मेहमद राजगद्दी में तो बैठ जाता है, पर उसका राज दरबार दो हिस्सों में बढ़ जाता है। एक तरफ थे उसके पिता के पुराने वजीर, जिन्हें मेहमद की काबिलियत पर शक है, और दूसरी तरफ थे उसके भरोसेमंद एडवाइजर्स, जो उसके साथ मनीषा से यहाँ आए होते हैं और जिनका लीडर था जानौश पाशा। मेहमद को 19 साल का बच्चा समझकर एक विरोधी टर्किश सरदार ने वेस्टर्न एनाटोलिया की ऑटोमैन की जमीन पर कब्जा कर लिया, पर मेहमद और उसकी फौज ने बागियों को कुचल डाला। उधर रोमन्स भी मेहमद को धमकी देते हैं कि अगर उसने अपने चाचा उरहान का ख्याल रखने की रकम को 3 गुना नहीं की तो वे लोग उरहान को छोड़ देंगे। असल में रोमन्स ने उरहान को पकड़ के रखा हुआ था, जिसके बदले ऑटोमन्स रोमन्स को पेमेंट करते थे ताकि वे उरहान को ना छोड़ें, क्योंकि ऑटोमन सुल्तान को डर होता था कि कहीं उरहान आ गया तो राजगद्दी में बराबर हकदार होने की वजह से वो उनकी हुकूमत को चैलेंज ना कर दे। पर मेहमद कॉन्स्टेंटिन की इस धमकी से डरने के बजाय रोमन्स को चुनौती देने की ठानता है। वो अपने रुमैली हिसारी के प्लान को हलील पाशा के साथ साझा करता है। रुमेली हिसारी का मतलब है रोमन लोगों की सरजमी पर किला। हलील पाशा मेहमद को रोकता है कि ये तो एक्ट ऑफ वॉर होगा, पर वो उसको यह कहकर चुप करा देता है कि रोमन्स का दायरा सिर्फ कॉन्स्टेंटिनोपल शहर तक ही है, उसके बाहर का सारा इलाका उसी का है। मेहमद बॉस्पोरस स्ट्रेट के यूरोपियाई हिस्से में एक किला बनवाता है जो ब्लैक सी में मौजूद रोमन्स के सहयोगियों से फौजी मदद और रसद पर रोक लगा सकता था। इस किले का नाम था the throat cutter. यह किला महज 4.5 महीनों में बनकर तैयार हो जाता है और इस प्रकार ऑटोमन्स और रोमन्स युद्ध के और करीब पहुंच जाते हैं। इस बात से खफा कॉन्स्टेंटिन ने मेहमद का विरोध करने के लिए उसके दरबार में दूत भिजवाए, लेकिन मेहमद ने उन्हें भगा दिया। इसलिए कॉन्स्टेंटिन ने कुछ और लोगों के द्वारा ढेर सारे तोहफे भिजवाए और कहा कि आप वादा करेंगे कि आप कॉन्स्टेंटिनोपल पर हमला नहीं करेंगे। लेकिन मेहमद ने उनका सर धड़ से अलग कर कर उनका सर वापस कॉन्स्टेंटिनोपल भिजवा दिया और यह भी संदेश भिजवा दिया कि कॉन्स्टेंटिन को इसका जो मतलब निकालना है वो निकाल सकता है। मेहमद का संदेश पाकर कॉन्स्टेंटिन के दरबार में सभी मेहमद को सबक सिखाने की बात करते हैं, लेकिन कॉन्स्टेंटिन उन सबों को चुप करा देता है और उनको शांत रहने को बोलता है जब तक कि वेटिकन और यूरोप के अन्य शहरों से फौजी मदद और जहाज ना आ जाए। लेकिन कॉन्स्टेंटिन का दाहिना हाथ उसका महानवाब लूकस नॉटरस पोप से मदद लेने पर आपत्ति जताता है। असल में कॉन्स्टेंटिनोपल ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियनिटी का केंद्र था, इसलिए उसके दरबार में सबों को कैथोलिक से मदद लेना सरासर नामंजूर था। और यह कहकर कि ऊपर वाले के नज़र में हम सब भाई हैं, वो दरबार में सब कुछ छुप करा देता है। Let me tell you, Notaras Constantinople में सबसे रईस आदमी था। उसका बिजनेस एनाटोलिया से इटली तक फैला होता है। अगर युद्ध होता तो उसका ही सबसे ज्यादा नुकसान होता। नॉटरस एक दासी की मदद से उसके टर्किश दोस्त के पास संदेश भिजवा देता है। उसका यह टर्किश दोस्त और कोई नहीं बल्कि हलील पाशा ही था। कॉन्स्टेंटिनोपल से लगभग 70 किलोमीटर दूर सेलिम्ब्रिया में नॉटरस और हलील पाशा गुप्त रूप से मिलते हैं। नॉटरस हलील पाशा को मेहमद को समझाने के लिए बोलता है कि वो कॉन्स्टेंटिनोपल पर हमला ना करे। हलील पाशा खुद इस युद्ध के पक्ष में नहीं है, क्योंकि उसे लगता था कि इस युद्ध से किसी का कुछ फायदा नहीं होने वाला। मेहमद का एक गुप्तचर दोनों को वहां देख लेता है और यह बात मेहमद को बता देता है। चंदारली हलील पाशा की यह हरकत जानकर मेहमद आग बबूला हो जाता है। उसकी माँ उसको शांत कराती है और हलील पाशा को अपने पास रखने बोलती है, क्योंकि हलील पाशा का तजुर्बा ही कॉन्स्टेंटिनोपल पर फतह करने के लिए सबसे ज़्यादा काम में आने वाला है। यह सुनकर मेहमद ज़रा शांत हो जाता है। मेहमद तुरंत यानोस पाशा को बोलकर आधी रात में ही हलील पाशा को राजमहल में उठवा लाता है।
हलील पाशा मेहमद को सोने के सिक्के भेंट चढ़ाता है, पर वह इसे लेने से इनकार कर देता है। पर इसके बदले वो उसे उसकी वफादारी मांगता है। मेहमद उसको बताता है कि वो अभी अभी नींद से उठ रहा है और नींद में उसने अपने पुरखों को देखा। उसके पिता और उस्मान ने उसको रास्ता दिखाया जो कॉन्स्टेंटिनोपल जा रहा था और वो सीधे वहां चला गया। वो हाया सोफिया में घुसता है और वहां उसे लाल सेब दिया गया। लाल सेब असल में वर्ल्ड डोमिनेशन को दर्शा रहा था। अब अल्लाह ने जो उसे रास्ता दिखाया है उस पर चलने के लिए मेहमद हलील पाशा की वफादारी मांगता है। इस तरह मेहमद हलील पाशा को कॉन्फिडेंस में ले लेता है। वजीर की हैसियत से चंदारली हलील पाशा ऑटोमन हुकूमत में दूसरा सबसे ताकतवर आदमी था। कॉन्स्टेंटिनोपल पर हमला करने के लिए मेहमद को उसका पूरा सपोर्ट चाहिए था। 6 महीने के अंदर अंदर मेहमद युद्ध के लिए 80,000 सिपाहियों की फौज खड़ा कर लेता है। मेहमद की फौज ने जल्दी ही कॉन्स्टेंटिनोपल के बाहर बची हुई गिनी चुनी रोमन चौकियों को कब्जा करके उन्हें तबाह कर दिया। रोमन एम्पेरर कॉन्स्टेंटिन अकेला सा पड़ता जा रहा था। मेहमद की ताकत में चार चांद तब लग जाता है जब एक इंजीनियर ओरबान 8 मीटर कैनन बनाने का दावा करता है, जो 2.5 मीटर डायमीटर के बारूद के गोले को भी मीलों दूर फेंक सकता था। उस समय तक किसी ने भी इतनी बड़ी तोप बनाने की कल्पना भी नहीं की थी। इस तोप को बनाने के लिए उर्बान मेहमद से 10,000 डुकेट्स की मांग करता है। मेहमद उसको बोलता है कि अगर उसके तोप ने कॉन्स्टेंटिनोपल की थियोडोसिन की दीवारों को तोड़ दिया तो फिर वो उसकी 4 गुना कीमत अदा करेगा। उधर कॉन्स्टेंटिन के पास भी एक खुफिया हथियार था, एक जाबाज जियोनीज फौजी जियोवानी जस्टिनियानी लॉन्ग। जियोवानी असल में समुद्री डाकू था। उसने इतना ज़्यादा आतंक मचाया था कि जियोनीज गवर्नमेंट ने उसकी तलाश शुरू कर दी, पर वो उनके चंगुल से भाग निकला। उसने कॉन्स्टेंटिन को अपनी सेवा देने का ऑफर दिया, यह देखकर कि कॉन्स्टेंटिनोपल की रक्षा के लिए उससे अच्छा और कौन हो सकता है। उसे उसकी सर्विस के बदले लेमनॉस आइलैंड देने का वादा भी किया। शाम को कॉन्स्टेंटिन और जस्टिनियानी मुलाकात करते हैं। जस्टिनियानी देखता है कि राजा की हालत बहुत ख़राब थी। उसके पास महज 7,000 सिपाही ही थे और वो पोप और अन्य यूरोपीय देशों से मदद आने का इंतज़ार कर रहा है। कॉन्स्टेंटिन जस्टिनियानी को ज़मीनी फौज का सरदार बना देता है। यह बात एक दासी नोटरस को इतला कर देती है। युद्ध के 3 सप्ताह पहले मार्च 1453 में ऑटोमन फौज 236 किलोमीटर दूर कॉन्स्टेंटिनोपल की ओर चल पड़ी। मेहमद की फौज में सबसे जाबाज और प्रोमिनेंट फोर्स थे जैनिसरीज। ये असल में क्रिश्चियंस थे जिन्हें बचपन में ही गुलाम बना लिया गया था। इस्लाम में कन्वर्ट होने के बाद वे सुल्तान के सबसे आधुनिक सेना थी। ये अपने रण कौशल और वीरता के लिए प्रसिद्ध थे। 2 अप्रैल 1453 क्रिश्चियंस के सबसे पवित्र पर्व ईस्टर के दिन ऑटोमन्स की सेना कॉन्स्टेंटिनोपल शहर के बाहरी इलाके में पहुंच जाती है। रोमन लोगों ने कॉन्स्टेंटिनोपल की ऊंची ऊंची दीवारों के बीच से मेहमद की सेना को देखा।
6 अप्रैल 1453 मेहमद कॉन्स्टेंटिन को सरेंडर करने का आखिरी मौका देता है। वो कॉन्स्टेंटिन के लिए संदेश भिजवाता है कि अगर वो सरेंडर कर देता है तो वो उसकी प्रजा का धन, जमीन जायदाद कुछ भी नहीं छीनेगा। अब इतना खून खराबा रोकना कॉन्स्टेंटिन के ऊपर ही आ गया था। कॉन्स्टेंटिन सरेंडर करने से मना कर देता है। मेहमद कॉन्स्टेंटिन के खिलाफ युद्ध डिक्लेयर कर देता है और तोप का गोला दागने का आदेश दे देता है।